दिल्ली की कतित शराब गोचाला मामले में सीय मरवंद केजरिवाल को 15 अपरेल तक के लिए तियार जेल बेचिया गया है कलीडी ने उन्हें राउ जविन्यू कोट में पेश किया था जाच अजिंसी ने कोट से केजरिवाल की 14 दिनों की नयाई किरासत मांगी जिसे कोट ने स्विकार भी कर लिया इसी जेल में शराब नीती केस में आरोपी मरीश से सो दिया संजे सिंग अलग-अलग सेल में बंद आये केक कविता भी महिला सेल नमर छे में रखी गई है केजरिवाल की गिरफतारी के खलाफ याजिका पर दिल्य आईकोट में तीन अप्रेल को सुनवाई होनी है यह बड़ी खबर इस वक्त की अप्तियार जेल की बैरक नमर दो में अरविंद केजरिवाल इस वक्त मौझूद है तो बड़ी खबर इस वक्त की जो भी वहां का मैनुवल है उसी के इसाब से सुविदाय अरविंद केजरिवाल को दी जाएंगी अलंकि घर का खाना पीना उन्हें महिया कराने के बारे में कहा गया है उन्हें शुगर की प्रॉब्लम है तो उसले आज से भी जो मेडिकल उन्हें सुविदाय मौया कराई जानी है उन्हें सभी का खयाल रखा गया है तो शराव गुचाला मामले में तिहार में अरविंद केजरिवाल के अलावा अभी कौन-कौन से आमादभी पार्टी के नेता मौजूद है और अरविंद केजरिवाल को तिहार की जेल नमबर दो के बैरक में अकेले रखा गया है केजरिवाल की पहली राथ तिहार जेल में कटी है जिस बैरक में केजरिवाल को रखा गया है वो 14 फीट लंबा है 8 फीट चौड़ा है इसमें एक टीवी लगा हुआ है सीमेंट का उंचा चबुटरा बना हुआ है बैरक के बार चार सुरक्षा कर्मी हर वक्त यहां पर मौजूद रहेंगे तो बड़ी खबर आपको बता रहें जेल नमबर दो में केजरिवाल को शिफ्ट किया गया है हलकि इस जेल नमबर दो में अरबिंद केजरिवाल को अकेले रखा गया है और चार सुरक्षा कर्मी इसी बैरक के बाहर हर वक्त मौजूद रहेंगे गैंग्स्टेप मुक्तार अंसारी से जुड़ी वे इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दे मुक्तार अंसारी की मौत के बाद बांदा जेल अधीकशक को फोन पर जान से बानने की दम की दी गई है और इसके बाद से विबाग में हनकंप मचा हुआ है बांदा जेल अधीकशक ने मामले में बांदा कोतवाली में केस भी दच करा दिया है इसके बाद उस फोन कॉल को ट् जान से मालने की दम की दिया है। उसी राद बांदा जेल के जेल अधिचक विरेश राज सर्मा के पास लैंड नमबर से एक अग्यात खालार का फोन आता है जिसमें उसे ठोक देने की धम की देता है। घट कर दिया है जिसके बाद पुलिस की कही टीम उचे कालर आईडी को सर्च करने पर जुट हुई है लेकिन दो दिन से ज़्यादा का समय बीट गया है। तक उस नमबर को फुलिस ट्रेस नहीं कर पाई है। जिससे घटना के बाद जो जेल के अधिकारी है वह दरे समय हुए हैं और कैमरे के सामने कुछ भी बोलने से मना कर रहे हैं। वाना से अफले सुनका न्यूजटीन। आरोफी अंग प्रत्यार उपन के लिए लगने वाले अनोसी को फर्जी तरीके से बनाते थे। जाच के दौरान आरोफी करमशारियों से संबंदित विबाग से विदेशों से जुड़ेवे कई लोगों की फाईल भी मिली है। इसी से बाना जा रहा है कि फर्जी अंग प्रत्यार उपन के तार विदेशों तक जुड़े हो सकते हैं। दूसरी बैठक रिपोर्ट के मुताबिक 26 जूम 1974 को कॉलंबो में और दूसरी बैठक रिपोर्ट के मुताबिक दूसरी बैठक दिल्ली में हुई थी जो 28 जूम 1974 में हुई थी। और दोनों बैठकों के बाद ये फैसला किया गया था कि कच्चा थी वो दूइब श्री लंका को सौंप दिया जाए। लेकिन कॉंग्रेस ने इन आरोपों का कनेक्शन चुनाव से जोड़ दिया। कॉंग्रेस भले ही कच्चा थी वो दूइब के मामले को चुनावी मुद्दा बताए लेकिन प्रधान मंतरी ये मुद्दा पहले भी उठा चुके हैं। और इस बारे में पिछले साल सदन में पेश हुए अविश्वास प्रस्ताव पर बहस के दोरान उन्होंने बात की थी। पार्क स्ट्रेट में कई दूइब हैं और कच्चा थी वो दूइब उन्हीं में एक हैं। लेकिन भारत में अंग्रेजों की हुकूमत आने के बाद ये मड्रास प्रसिडेंसी यानि भारत का हिस्सा बन गया था। और 1947 में जब भारत आजाद हुआ था तो सरकारी दस्तावेजों में इसे भारत का हिस्सा बताया गया था। उस वक्त भी शिलंका इस पर अपना अधिकार जता था। लेकिन कहते हैं उन्होंने इस बामले को खास तवज्जों नहीं दी थी। मान लिया था और भारत के एक गुईब को शिलंका को दे दिया था। यही नहीं 2014 में इस मुद्धे पर सुप्रीम कोर्ट में बहस भी हुई थी। और बहस में कहा गया था कि अगर भारत था। झाल सब्सक्राइब और भारत था। झाल सब्सक्राइब पर भारत था था कि अगर्जूं रग्यों आप रिया था भारत था। झाल झाल